एक फरवरी को मोधी सरकार का बजट पेश होगा जिसमें किसानों को बड़ा तोफ़ा मिलने के उम्मीद है बजट में PM किसान सम्मान निधी योजना के तहट पैसा बढ़या जा सकता है अभी इस योजना के तहट किसानों को सालाना 6,000 रुपए मिलते हैं जिसी बढ़ा कर 9,000 रुपए किया जा सकता है सूत्रों का दावा है कि सरकार PM किसान सम्मान निधी योजना के तहट मिलने वाले पैसों में सीधे 50% की बड़ोती कर सकती है रिपोर्ट की माने तो PM किसान सम्मान निधी योजना के तहट किसानों को साल भर में 3 किष्टें दी जाती है सरकार हर 4 महने में 2,000 रुपए देती है ये पैसा किसानों के खातों में ऑनलाइन ट्रास्फर किया जाता है किसानों को तीन किष्टों के जरीए साल भर में 6,000 रुपर दिये जाते हैं सरकार जिसे बढ़ाकर 9,000 रुपर तक कर सकती है अभी तक ऐसी खबरे आ रही थी कि सरकार 8,000 रुपर बढ़ा सकती है लेकिन सूत्रों की मायने तो सरकार PM किसान स्कीम में 50 फीजी तक की बढ़ोतरी कर सकती है PM किसान सम्मान निदी केंदर सरकार की स्कीम है जिसका एलान साल 2019 के अंतरिम बजट में हुआ था सरकार की इस इसकीम की 16 किष्ट इस साल फरवरी से मार्च की भी जारी होने की उम्मीद है इस इसकीम को छोटे और सीमांत किसानों की आए में बढ़ोतरी के मकसद से सरकार ने शुरू किया था जो शुरुवाद से इकाफी लोगपी रही है इस योजना के तहट सरकार ने पिछले बजट में PM किसान पर 60,000 करूट उपे खर्च किये थे हलांकि अगामी अंतरिम बजट में इसकीम के लिए आवंटन बढ़ाय जाने के उम्मीद है इसके अलावा फसल बीमा और ग्रामीर रोजगार योजना के लिए भी रकम में बढ़ोतरी के आसार है PM किसान सम्मा निदी योजना का लाप उठाने के लिए किसानों को कुछ शर्तों को पूरा करना होता है जो किसान इन शर्टों को पूरा करते हैं उनको इस योजना का लाप मिलता है इस योजना का लाप सिर्फ किसानों को मिलता है अगर कोई इंजीनियर, सीय, डॉक्टर जैसे प्रोफेशन में है तो अगर किसी सीनियर सिटीजन को 10,000 रुबस जादा की पिंशन मिलती है या कोई सरकारी नौकरी से रिटायर कर्मचारी है तो वो भी इस स्कीम का फायदा नहीं उठा सकते है इस योजना के थायत एक परिवार का एक सदसी लाव उठा सकता है साल 2024 चुनावी साल है देश में लोक्च सवा चुनाव होने है जिसे देखते हुए एक फरवरी को पूरे बजट के बजाए अंतरिम बजट पेश किया जाएगा जो मोधी सरकार के कारेकाल का आखरी बजट होगा केंद्री वितमंत्री निर्मला सीता रमल बजट पेश करेंगी इसी के साथ उनके नाम एक रिकॉर्ड भी दर्ज हो जाएगा ये बजट पेश करते ही निर्मला सीता रमल छटा बजट पेश करने वाली पहली महिला वितमंत्री बन जाएगी साथ ही वो पूर्व वितमंत्री मुरार्जी देशाई की बराबरीव कर लेंगी इस खबर को लेकर आपका क्या कहना है हमें कॉमेंट करके ज़रूर बताएं और ऐसी खबरों के लिए बने रही है निजएट इन इंडिया ओजनल्स के साथ